इरान में हिजाब पर विवाद बढ़ता ही जा रहा है यहां हिजाब ना पहनने पर महिलाओं पर अत्याचार किया जा रहा है हिजाब के नियमों का उलंगन करने पर सक्त सजा का फर्मान जारी किया गया है France 24 की रिपोर्ट के मुताबिक इरानी सरकार ने हिजाब कानून के नियम को नहीं मानने वाली महिलाओं को मानसिक इलाज के लिए भेज रही है वहीं स्वास देखभाल संगठन ने चेतावनी दी है कि देश की नियाई पाली का इस उद्देश के लिए मानसिक चिकिलसा का उपियोग कर रही है इरानी महिलाएं जैसे जैसे कड़े प्रतिबंधों का उलंगन कर रही है सरकार उतने ही कड़े कदम उठा रही है यानि हिजाब न पहनने वाली महिलाओं पर पहले से ज़्यादा सक्ती बरती जा रही है ताकि हिजाब कानून का पालन नहीं करने वाली महिलाओं पर लगाम लगाया जा सके इस बिरोध प्रदर्शन में इरानी एक्टरेस अफसाने ही बेगन भी शामिल हुई जिन्होंने बार-बार खुले बालों की तस्बीर पोश्ट की है वो हाली में एक समारो में बिना हिजाब के शामिल हुई थी जिसके बाद इरानी एक्टरेस को दो साल की जेल की सजा सुनाई गई है उन्हें एंटी फैमली प्रिसनाल्टी डिस ओर्डर का इलाज करने के लिए सप्ताह में एक बार मनो विज्ञानी केंद्र जाने को कहा गया है इतना ही नहीं तेहरान प्रांध की एक अदालत ने तो महिला को बिना हिजाब के गारी चलाते हुए पकड़े जाने पर ऐसी सजा सुनाई है जिसे से आपकी रूह कांप उठेगी अदालत ने महिला को एक महिने तक मुर्दा घर में लाशों को साफ करने की सजा सुनाई है पीडित महिला का गुनाह सिर्फ इतना था कि वो बगार हिजाब पहने गारी चला रही थी इरानी प्रोफेसर ने कहा है कि अफसाने वेगन को जो सजा दी गई है वो एक उधारन है इसे से जाहिर होता है कि सरकार महिलाओं के अंदर खौफ पैदा करना चाहती है महिलाओं को सिठ ढखने पर मजबूर करने के लिए सरकार नए नए तरीके खोज रही है उन्होंने आगे बताए कि सितंबर 2022 में महासा आमीनी की हिरासत में मौद के बाद देश की कई महिलाओं ने हिजाब छोड़ने का फैसला किया था जानकारी के लिए बता दे कि आमीनी नाम की यूगती की पिछले साल सितंबर में पुलिस कस्टेडी में मौद हो गई थी जोंके फैसले पर कई समाजिक संगटनों ने हैरानी जताते हुए उनकी आलूजना की है देश की मुख नियाई पालिका को भेजे गए एक खुले पत्र में इरान में चार मानसिख स्वास्थ संगटनों के अध्यक्षने अधिकारीओं और अन्य उद्देशों के लिए मनो रोग का शोशल करने का अरोब लगाया है पत्र में कहा गेहा कि मानसिक स्वास्थ विकारों का निदान मनों चिकस्षकों की जिम्मेदारी है न्याय धीसों की नहीं आपको कैसी लगी हमारी ये जानकारी हमें कमेंट शेक्षन में जरूर बताईएगा ऐसे ही खबरों के लिए बने रही है न्यूज एटीन हिंदी व अरिजनल्स के साथ